A.I.M.I.M. UP में चुनाव लड़ने की तयारी कर रही है जिसके चलते उन्होंने ऐसा कुछ कह दिया कि सपा अधियक्ष अखिलेश यादव के पैरुतले जमीन खसक गई मामला विस्तार से बताती हैं अखिलेश यादव की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है पहले जयंत चौधरी ने उनका साथ छोड़ा फिर स्वामी प्रसाद मौर्या, सलीम शेरवानी और मनोज पांडे जैसे नीता बागी हुए इसके बाद रजसभाच चुनाव में आधा दर्जन विधायों को ने क्रोस वोटिंग कर दी अखलेश व्यादव इन चटकों से उबर भी नहीं पाए कि अब असूदिन OVC की पार्टी AIMIM ने उन्हें मुस्लिम वोटों में सेंध मारी करने की बड़ी धमकी दे दी है OVC की पार्टी ने लोगसभाच चुनाव में अखलेश व्यादव से समझोते के इच्छा जताते हुए पांच सीटों की डिमांट कर दी है अखलेश व्यादव को ये धमकी भी दी गई है कि अगर उन्होंने AIMIM से समझोता कर उसे पांच सीटे नहीं दी तो असुदिन OVC योपी में ना सर्फ खुद किसी वोट से चुनाव लड़ेंगे बलकि मुसलिम बाहुल्य 25 दूसरी सीटों पर अपने उमिदवार भी उतारेंगे ऐसे में मुसलिम वोटों का बटवारा होने की पूरी जिम्मेदारी अखलेश यादव की होगी दावा ये भी किया ज़ा रहा है कि OVC ने हैदराबाद के साथ ही योपी में भी चुनाव लड़ने वाली सीट तै कर ली है हाला कि सीट का नाम अभी सावजनिक नहीं किया गया है OVC के पाटी All India मजले से इतिहादुल मुसलिमीन के प्रवक्ता मोहमत वरहन साहिब के मुताबिक अगर अखलेश यादव सही मायनों में बीजेपी से लड़ना और उसे तीसरी बार सरकार बराने से रोकना चुआते हैं तो उन्हें योपी में विपक्षी वोटों का विखराव रोकना होगा उनके मुताबिक असुदिन ओवेसी मौजुदा दौर में मुसल्मानों के एक लोते नेता हैं हर लोग सबा सीट पर उनका बड़ा वोट बैंक है प्रवक्ता मोहमत फरहान का कहना है कि उनके नेता ओवेसी ही सही मायनों में बीजेपी के खलाफ लड़ रहे हैं इसलिए खोद ओवेसी के चाहते हैं कि अखिलेश यादव यूपी में उनकी पाची को भी अपने इंडिया गडवन्धन में श्वामिल करें और चुनाव लड़ने के लिए पांच सीटे भी छोड़े प्रवक्ता फरहान के मुताबिक जिस तरह महाभारत के युद में पांडवों ने सिर्फ पांच गाउं मांगे थे उसे तरह ओवेसी यूपी में असी में सिर्फ पांच सीट चाहती हैं अगर अखिलेश यादव इसके लिए राजी होते हैं तो ठीक नहीं तो उन्हें सबक सिखाने के लिए असो दिन ओवेसी हैद्राबाद के साथ ही यूपी की एक सीट से भी चुनाव लड़ेंगे उनका कहना है कि ऐसी सूरत में ओवेसी अकेले ही ताल नहीं ठोकेंगे बलकि यूपी में मुस्लिम बाहुले 25 दूसरी सीटों पर भी अपने उमिदवार उतारेंगे प्रवक्ता फरहान का कहना है कि अखिलेश यादव अभी तक ओवेसी और उनकी पार्टी को बीजवपी की बीटीम बताकर अच्छूत समझते थे लेकिन अब उन्हें ये साफ करना होगा कि वो मुसल्मानों और दलितों की आवाज उठाने वालों के साथ रहना पसंद करेंगे या फिर वोटू का बटवारा कराकर खुद बीजवपी के लिए मैदान साफ करना चाहते हैं